Hello friends, good morning to all the students. स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। तो आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 26 और 27 जनवरी 2022 के। आप दो बेस्ट इमेजेस यहाँ पे देख रहे हो, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना है। लेकिन उससे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर ले अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक करंट अफेयर्स के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन इसमें हम आपको क्या प्रोवाइड करेंगे, हम आपको daily current affairs प्रोवाइड करेंगे। डेली में तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज सेक्शन। लेकिन ये तीनों चीज़ें जो हैं वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही असेस कर सकते हो और क्विज जो है वो डेली आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। वीकली सेक्शन होगा, उसमें भी तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज। और क्विज वीकली बेसिस पे आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। मंथली सेक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार तरह की पीडीएफ्स आपको मिल रही हैं, डिटेल करंट अफेयर की, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट की, बेस्ट हंड्रेड करंट अफेयर वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, और चौथी पीडीएफ होगी पॉकेट पीडीएफ जिसमें दो लाइन में तीन लाइन में आपको करंट अफेयर मिल जाएगा ताकि जल्दी जल्दी में आप इसको रिवाइज कर सको। लेकिन आपकी परफॉर्मेंस को और अच्छा करने के लिए हम आपको 20 अलग अलग तरह की टॉपिक वाइज पीडीएफ दे रहे हैं ताकि एक टॉपिक दो टॉपिक को अगर आप रिवाइज करना चाहते हैं तो आप टॉपिक वाइज पीडीएफ से कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट हैं तो हम आपको तीन सेक्शंस देंगे जो कि सिर्फ बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड होंगे। एक में डिटेल होगी, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा और क्विज होगा। क्विज आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन वो मंथली बेसिस पे अटेम्प्ट कर सकते हो। इसी तरह से आपको एक एग्जाम पीडीएफ मिलेगी जिसमें जितना भी करंट अफेयर जा चुका है 2021 का, उसको रिवाइज करने के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा और इसमें आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे से एग्जामिनर बना सकता है। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का करंट अफेयर प्रोवाइड करेंगे ताकि आपकी स्टेट परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके। तो इसी तरह से ये सारे करंट अफेयर आपको मिलेंगे, लेकिन इकट्ठे मिलेंगे। ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी हमारी एप्लीकेशन के ऊपर, तो डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर लें ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक करंट अफेयर्स के ऊपर क्लिक करके आप एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखनी है कि अगर आप नए स्टूडेंट हैं, अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप दो साल का बाय करें, क्योंकि 2022 में 2022 का लोगे तो वो बहुत कॉस्टली होगा। अभी बाय कर लोगे तो बहुत ज़्यादा फायदे में रहोगे। और इसमें आपको दोनों सब्सक्रिप्शन में टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है अगर आप इस कोड का यूज़ करेंगे A S H one zero का। और इस ईमेल आईडी और इस नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि कोई भी किसी भी तरह का आपको डाउट है। तो स्टार्ट करते हैं 26 और 27 जनवरी 2022 का बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। लेकिन उससे पहले यार वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हैं ताकि हर नोटिफिकेशन जो है वो आप तक पहुंच सके। तो पहला क्वेश्चन है, What is the rank of India in corruption perceptions index? तो बहुत इंपॉर्टेंट इंडेक्स आ गया करप्शन परसेप्शन इंडेक्स की पब्लिक सेक्टर्स के अंदर जो है सरकार की जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें कितनी करप्शन है उसके बारे में ये बताता है। और ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो उसको रिलीज करती है जिसका नाम है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। ये एक जर्मनी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, ये भी आपको एग्जामिनर पूछ सकता है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसको रिलीज करती है। तो ये टोटल 180 मतलब 180 कंट्रीज में से इस रैंक को आंका जाता है और इंडिया का रैंक जो है वो कौन सा है, एटी फिफ्थ है। तो आंसर याद रखना है, आंसर क्या होगा, बी होगा। लास्ट ईयर इंडिया का रैंक जो है वो एटी सिक्स्थ था, लेकिन अभी इंडिया का रैंक जो है वो एक इंप्रूव हुआ है, एटी फिफ्थ रैंक आया है। तो आप देख सकते हो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो है वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की तरफ से निकाला गया और इंडिया का रैंक जो है वो एटी फिफ्थ है। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन निकालती है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल निकालती है, जो कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। बर्लिन मतलब जर्मनी बेस्ड ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। और इंडिया का स्कोर क्या है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के अंदर? ये 40 स्कोर है दोस्तों, याद रखना है। टोटल जो स्कोर है वो जीरो से लेके हंड्रेड के बीच में आंका जाता है और खास करके जीरो का मतलब है इसमें कि बहुत ही ज़्यादा करप्ट है और हंड्रेड का मतलब है बिल्कुल भी करप्ट नहीं है, मतलब क्लीन कंट्री है, उसमें कोई भी करप्शन जो है वो नहीं होती। तो इंडिया का स्कोर उसमें करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के अंदर जो है वो चालीस है, स्कोर भी याद रखना है। इंडिया का जो 2019 में रैंक था वो 40 था, 2020 में आपको बता चुका हूँ 86 था, तो एक रैंक जो है वो इंडिया का इंप्रूव हुआ, एटी फिफ्थ नंबर पे जो है वो इंडिया आया है। और टोटल 13 इंडिकेटर्स ऐसे हैं या टोटल 13 डाटा सोर्सेज ऐसे हैं, सर्विस हैं जिसके थ्रू इस इंडेक्स को तैयार किया जाता है। और करप्शन परसेप्शन इंडेक्स एक ऐसा ग्लोबल इंडिकेटर है जो पब्लिक सेक्टर करप्शन के अंदर जो है वो बताता है कि कितनी करप्शन जो है वो हुई है। जब से ये स्टार्ट हुआ है 1995 से जो है वो इस करप्शन इंडेक्स को निकाला गया था। और टॉप कंट्रीज डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड दोस्तों टॉप कंट्रीज हैं, तीनों का स्कोर जो है वो बहुत ही अच्छा है, 88 स्कोर है और तीनों ने जो है वो पहले स्थान को शेयर किया आपस में। और आपने याद रखना है इसका मतलब दूसरे और तीसरे रैंक पे कोई भी कंट्री नहीं है, नॉर्वे को सीधा ही चौथा स्थान जो है वो उसमें दिया गया है। तो डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड तीनों कंट्रीज जो है वो पहले स्थान पे हैं। और आपने इसमें यह भी याद रखना है कि साउथ सूडान जो है वो 180 कंट्रीज के इस इंडेक्स में जो है वो लास्ट रैंक पे है, मतलब उसका सीपीआई जो स्कोर है, मतलब करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो स्कोर है वो बहुत ही कम है, सिर्फ 11 जो है वो उसका स्कोर है जो कि बहुत ही कम है। और इवन आप पाकिस्तान का भी याद रख सकते हो, पाकिस्तान का रैंक जो है वो वन हंड्रेड फोर्टीथ है, मतलब 140 नंबर पे पाकिस्तान, और इसका सीपीआई स्कोर जो है वो 28 है। देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है वो आप यहाँ से ले सकते हो। कैसे, जैसे कि आपको ये याद रखना है कि कौन इसको निकालता है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल निकालता है। इंडिया का स्कोर क्या है ये आपको पूछा जा सकता है, और इंडिया का लास्ट ईयर स्कोर क्या था 86, तो एक इंप्रूव हुआ है, ये भी आप याद रख सकते हो। टॉप कंट्रीज डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड है, तीनों एक साथ जो है वो एक ही रैंक पे हैं, और साउथ सूडान का रैंक जो है वो लास्ट है। और इवन अगर आप देखोगे पूरी की पूरी लिस्ट को तो उसमें आप देखोगे ऑलमोस्ट टू थर्ड, मतलब टू थर्ड से भी ज़्यादा 68% कंट्रीज का जो स्कोर है वो 50 से नीचे नीचे है, जैसे कि इंडिया तो 50 के नीचे नीचे है, और एवरेज स्कोर जो है ऑल ओवर वर्ल्ड वो 43 के आसपास है।
और अगर आप सिर्फ एशिया पैसिफिक की बात करोगे तो एशिया पैसिफिक में आपको पता ही है न्यूजीलैंड आता है, तो इसका मतलब न्यूजीलैंड जो है वो इसमें क्या कर रहा है, टॉप कर रहा है। न्यूजीलैंड इसमें टॉप करेगा। दूसरे नंबर पे सिंगापुर है, तीसरे पे हांगकांग है, लेकिन याद रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ याद रखें एशिया पैसिफिक में न्यूजीलैंड जो है वो क्या कर रहा है, टॉप कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो टेक अवे पॉइंट्स है जितने भी मैंने आपको बताए हैं। लेकिन साथ ही आप एक इंडेक्स को और याद रख सकते हो जो रिसेंटली पब्लिश किया गया, उसका नाम है ग्लोबल पीस इंडेक्स। याद रखोगे कौन सा, ग्लोबल पीस इंडेक्स। ये रिसेंटली रिलीज किया गया एक ऑर्गेनाइजेशन है आईईपी, इसका मतलब है institute of economics peace, institute of economics and peace, तो उसकी तरफ से इसको रिलीज किया गया। टोटल 163 कंट्रीज को इसमें आंका गया और इंडिया का रैंक दोस्तों इसमें याद रखना है 135 है। ग्लोबल पीस इंडेक्स में इंडिया का रैंक जो है वो 135 है, मतलब इंडिया जो है वो लो स्टेट ऑफ पीस में आता है, याद रखना है लो स्टेट ऑफ पीस में इंडिया को आंका गया है। और टॉप कंट्री इसमें कौन सी है, आइसलैंड है। टॉप कंट्री कौन सी है, आइसलैंड। ये सारी चीज़ें जितनी भी मैंने आपको बताई हैं ये याद रखनी है। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बर्लिन। बर्लिन कहाँ पे है, जर्मनी में। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, which company will build world's fastest artificial intelligence super computer. तो एक सुपर कंप्यूटर बनाने जा रही है जिसका नाम क्या है, आरएससी। इसका मतलब है रिसर्च, क्या नाम है इसका, research super cluster, super cluster. तो ये आरएससी की फुल फॉर्म है, लेकिन ये वर्ल्ड का fastest artificial intelligence super computer होगा और ये बनाएगा फेसबुक। मतलब मैं कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस की बात कर रहा हूँ, मेटा की बात कर रहा हूँ। तो मार्क जकरबर्ग ने रिसेंटली अनाउंस किया कि वो वर्ल्ड का फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर जो है वो बनाने जा रहे हैं, जो कि 2022 में जो है वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। मे बी मिड 2022 तक जो है वो फेसबुक इसको कंप्लीट कर दे। तो आप देख सकते हो इसका नाम है artificial intelligence research super cluster. ये आपको एग्जामिनर जो है वो पूछ सकता है या आ सकता है आपको। और ये like it is to train machine learning system across companies business, मतलब जितना भी फेसबुक का बिजनेस है उसके अंदर जो है वो इसको यूज़ किया जाएगा। लाइक आप कह सकते हो कि इसका एल्गोरिदम इस तैयार से इस तरह से तैयार किया जाएगा जिसके थ्रू ये देखेगा कि हेट स्पीच जो है वो कहाँ पे दी जा रही है, कहाँ पे जो है वो ऐसा कंटेंट है जो पब्लिश नहीं होना चाहिए था फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, या जितने भी फेसबुक के चीज़ें हैं फेसबुक के पास, तो सब में ये चीज़ें जो है वो क्या करेगा, चेक करेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है, तो याद रखना है आपने कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर जो है वो फेसबुक के प्लेटफॉर्म के लिए यूज़ किया जाएगा। और ख़ास करके जो मेटावर्स इनका प्लेटफॉर्म है जो कि फेसबुक का ही है, एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म के बेसिस पे, वहाँ पे भी इसका यूज़ जो है वो किया जाएगा। क्योंकि अगर आप सुपर कंप्यूटर देखोगे तो उसमें सात सात सौ साठ जो है वो एनवीडिया का एक ग्राफिक जो है वो G G X A hundred system होता है, जिसमें जो है जिसकी स्पीड जो है वो ऑलमोस्ट ग्राफिक्स की six zero eight zero G P U होती है, मतलब ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट होती है। लेकिन जो मेटा का ये सुपर कंप्यूटर है ये उससे 20 गुना तेज है। तो ये बहुत बड़ी बात है कि इस सुपर कंप्यूटर को जो है वो फेसबुक अपने प्लेटफॉर्म पे जो है वो यूज़ करेगा, ताकि रिकॉग्नाइज किया जा सके कहाँ पे जो है वो एक्सप्लिसिट कंटेंट जो कि नहीं पब्लिश होना चाहिए था वो पब्लिश हो गया है, तो उसको हमने निकालना है या उसको पहले ही पब्लिश होने से रोकना है। तो ये इसको यूज़ करेगा फेसबुक और इसको 2022 तक जो है वो कंप्लीट कर दिया जाएगा।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास, who was named as ICC International Cricket Council men's ODI cricketer of the year. तो एक तो मेंस याद रखना है दोस्तों, देखो मेंस के क्या याद रखने हैं, एक तो test player of the year, एक आपने ODI player of the year और एक आपने क्या याद रखना है इसमें T twenty player of the year, ये तीन याद रखने हैं। वुमेन के अंदर आपने दो याद रखने हैं मेन, ओडीआई और टी ट्वेंटी, क्योंकि टेस्ट क्रिकेट उसमें है नहीं, तो ओडीआई और टी ट्वेंटी जो है वो आपने इसमें याद रखना है। तो हम यहाँ पे बात करें मेंस ओडीआई प्लेयर, तो वो है बाबर आजम। तो आंसर हमारे पास क्या होगा, ए होगा, ये याद रखना है। आ, मात्र सताईस साल के बहुत ही बेहतरीन प्लेयर हैं और कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं और इनको चुना गया है men's ODI cricketer of the year, जो आईसीआईसी रिसेंटली 2021 के एडिशन के आईसीसी अवार्ड्स उन्होंने अनाउंस किए हैं। इसी के साथ वुमेन में भी आपने याद रखना है कि क्रिकेटर ऑफ द ईयर जो है वो किसको मिला है, ये मिला है लिजल ली को। आंसर याद रखना है बी आंसर होगा, उनतीस साल की हैं और कौन सी कंट्री से बिलोंग करती हैं, ये बिलोंग करती हैं साउथ अफ्रीका से और इनको मिला है women ODI cricketer of the year का अवार्ड। तो आप देख सकते हो दो पोजीशंस हम फिल कर चुके हैं, एक तो ओडीआई का आपको पता लग गया बाबर आजम और यहाँ पे ओडीआई का आपको पता लग गया लिजल ली। लेकिन अब आप यहाँ पे 2020 का एक इमेज देख सकते हो कि women 2020 cricketer of the year जो है वो टैमी बेमोंट को मिला है, जो कि कहाँ से बिलोंग करती हैं, इंग्लैंड से बिलोंग करती हैं, 30 साल की एक प्लेयर हैं। और इस साल का अगर आप देखोगे पूरा 2021 का, तो उसमें तीसरी सबसे हाईएस्ट रन स्कोरर भी रही हैं। ये बहुत बड़ी बात है कि वुमेन टी ट्वेंटी में तीसरे नंबर पे हाईएस्ट रन स्कोरर भी रही हैं। ऐसी T twenty cricketer of the year का अवार्ड जो है वो किसको मिला है, ये मोहम्मद रिजवान को मिला है। ये भी कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, पाकिस्तान से, उनतीस साल के एक प्लेयर हैं। तो आप देख सकते हो दो पोजीशंस आपके पास और फिल हो चुके हैं। टी ट्वेंटी में आपको पता लग गया कौन है, मोहम्मद रिजवान है, और टी ट्वेंटी में यहाँ पे कौन है, टैमी बेमोंट है। तो अब आपके पास रह गया test cricketer of the year जो है वो आईसीसी की तरफ से दिया गया मेंस कैटेगरी के अंदर, और वो नाम आप याद रखेंगे जो रूट का। ये टेस्ट के अंदर बेहतरीन क्रिकेटर का अवार्ड जो है वो हासिल कर चुके हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक लिस्ट आपको दिखेगी जिसमें हम कवर कर चुके हैं, मेंस कवर कर चुके हैं, women T twenty cricketer cover कर चुके हैं मोहम्मद रिजवान और टैमी बोमंट, मेंस का ओडीआई क्रिकेटर कवर कर चुके हैं, वुमेन ओडीआई, ये चार तो हम कवर कर चुके हैं और पांचवा मेंस टेस्ट क्रिकेटर भी हम कवर कर चुके हैं। तो आप देख सकते हो कि कौन कौन सी कंट्री से बिलोंग कर रहे हैं। Emerging men's cricketer of the year, ये साउथ अफ्रीका के एक प्लेयर हैं जिनका नाम है जैन नेमन मलान, और एक इमर्जिंग वुमेन क्रिकेटर हैं वो है फातिमा सना, जो कि कहाँ से बिलोंग करते हैं, फिर से पाकिस्तान का नाम यहाँ पे आप देखोगे बहुत बार जो है वो लिया जा चुका है। और साथ ही साथ आप देखोगे यहाँ पे men's associate cricketer of the year ये जिशान मकसूद को मिला है, ओमान से बिलोंग करते हैं। Women associate cricketer of the year ये आंद्रा माए जेपदा को मिला है, ये ऑस्ट्रिया से बिलोंग करती हैं। लेकिन ये दोनों ही अवार्ड जो है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ एक बार रीड जरूर कर लें ताकि ऑप्शन अगर आ जाता है किसी टाइम पीरियड पे तो आप उसको निकाल सकते हो। दोस्तों एक इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट आपने याद रखना है कौन सा, Sir Garfield Sobers trophy for ICC men's cricketer of the year, तो ये याद रखना है, ये ऑल ओवर फॉर्मेट में दिया जाता है और ये मिला है शाहीन अफरीदी को, बहुत ही बेहतरीन जो है वो आप कह सकते हो प्लेयर हैं, पाकिस्तान के बॉलर हैं और केवल 21 साल के अगर आप देखोगे। और अंपायर ऑफ द ईयर मिला है मराइस एरामस जो कि साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते हैं और साथ ही साथ इनके हंड्रेड हंड्रेड मैच जो है वो पूरे हो चुके हैं। रिसेंटली इन्होंने हंड्रेड मैच में अंपायरिंग की थी जो साउथ अफ्रीका और इंडिया का चल रहा था अफ्रीका के अंदर, तो ये भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं। लेकिन अब इसमें एक नाम दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो आप देख रहे हो, वो कौन सा है? स्मृति मंधाना का। ये आपको एग्जामिनर पूछेगा कि इनको कौन सा अवार्ड जो है वो आईसीसी की तरफ से दिया गया है, तो याद रखना है इनको मिला है Rachael Heyhoe Flint trophy for ICC women cricketer of the year. तो अगर आपको पूछ लें सर गारफील्ड, वो मेंस के अंदर दिया जाता है और वो मिला है किसको? शाहीन अफरीदी को। और एक ICC women cricketer of the year वो स्मृति मंधाना को मिला है। तीनों फॉर्मेट के अंदर खास करके ये देखा जाता है। और ये स्मृति मंधाना आपको पता ही है कहाँ से बिलोंग करती हैं, इंडिया से बिलोंग करती हैं। तो सारे के सारे अवार्ड जो है वो हैं इंपॉर्टेंट, लेकिन इसमें आप दो छोड़ सकते हो, इवन चार भी छोड़ सकते हो। Emerging men's cricketer, emerging women cricketer, men's associate cricketer, women associate cricketer. सिर्फ इसको पढ़ लें, याद रखने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं, लेकिन बाकी आपको याद रखने होंगे, धीरे धीरे करके अपने आप ही जो है वो याद हो जाएगा। ऑप्शंस के थ्रू भी आप जो है वो याद कर सकते हो, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। और आईसीसी के बारे में याद रखें, आईसीसी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? दुबई के अंदर है। आईसीसी के जो चेयरमैन है वो ग्रेग बार्कले हैं। और साथ में अपने एक नाम याद रखना, मैं बार बार हमेशा रिवाइज करवाता हूँ आपको, जॉफ एलडीस। इनको रिसेंटली परमानेंट सीईओ बनाया गया किसका? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का। इवन आप एक नाम और याद रख सकते हैं इंडिया से, इंदिरा नूई का। इंदिरा नूई जो है वो इंडिपेंडेंट फीमेल डायरेक्टर है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की, ये भी याद रख सकते हो नाम। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अभी के अभी, और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें ताकि हर नोटिफिकेशन जो है वो आप तक पहुंच सके। क्वेश्चन है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने सेलिब्रेट किया है national voters day across India, ये कौन सा एडिशन है इस नेशनल वोटर डे का? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आजकल इस तरह के क्वेश्चन जो बैंकिंग में पूछे जा रहे हैं, तो याद रखना ये कौन सा एडिशन है, ट्वेल्थ एडिशन है। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्वेल्थ एडिशन जो है वो नेशनल वोटर डे का हमने सेलिब्रेट किया 25 जनवरी 2022 को। तो 25 जनवरी 2022 को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। आप कह सकते हो एक ऐसी ऑटोनॉमस बॉडी है जो कि किसके अंदर आती है, ministry of law and justice के अंदर जो है वो इसको लिया जाता है। और इंडियन सिटीजन्स को ये राइट टू वोट जो है वो क्या करती है, प्रोवाइड करती है, एक डेमोक्रेटिक राइट जो है वो उनको दिया गया है। और नेशनल वोटर डे जो है वो सबसे पहली बार जो है वो कौन से ईयर में बनाया गया था, 2011 में बनाया गया था, ताकि इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा लोग इलेक्शंस जब भी होते हैं तो उसमें पार्टिसिपेट कर सके, क्योंकि बहुत ही कम लोग जो हैं वो पार्टिसिपेट करते थे पहले। तो 2011 में इस टर्नआउट को बढ़ाने के लिए जो है वो हमने इस दिन की शुरुआत की। और इस साल का थीम जो है वो क्या था, making elections inclusive, accessible and participative. क्योंकि अभी रिसेंटली इलेक्शन कमीशन अनाउंस कर चुका है कि पांच स्टेट्स में इलेक्शन होंगे, जैसे गोवा में, पंजाब में इलेक्शंस होंगे, उत्तराखंड में इलेक्शंस होने हैं, यूपी मेरे ख्याल से सारे बच्चों को पता ही है, और एक मणिपुर में इलेक्शंस होने हैं। तो ये पाँच स्टेट्स में जो है वो रिसेंटली इलेक्शन जो है वो अनाउंस कर चुका है, जिसका रिजल्ट जो है वो 10 मार्च को आना है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने नेशनल अवार्ड्स भी दिए हैं बेस्ट इलेक्टोरल प्रैक्टिसेस के लिए 2021-22 के लिए, और ये प्राइजेस जो हैं वो स्टेट लेवल पे आप कह सकते हो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अलग अलग ऑफिसर्स को दिए जाएंगे उनकी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग। लेकिन दोस्तों इसमें एक और ख़ास बात है कि आपने याद रखना है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का मेन फोकस यही रहता है कि नए वोटर्स को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उनमें अवेयरनेस क्रिएट की जा सके कि आपने जो है आपको एक राइट दिया गया है सरकार चुनने का, डेमोक्रेटिक सिस्टम में हिस्सा बनने का। तो जो भी 18 साल से ऊपर हो जाता है उनको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है जो पहली बार वोट करता है, ताकि उनमें जो है वो प्रोत्साहन बढ़े, औरों को भी जो है प्रोत्साहित करें। तो यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज या सफरेज कहा जाता है जो 18 से ऊपर वोट करते हैं। क्योंकि जब 1950 में कॉन्स्टिट्यूशन पास हुआ था तब हमारी जो वोटिंग एज थी वो बेसिकली कितनी थी, वो थी 21, लेकिन इसको रिड्यूस करके 18 कर दिया गया। तो राजीव गांधी उस टाइम पर प्राइम मिनिस्टर थे, तो सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1989 के एक्ट के तहत जो है वो इसकी वोटिंग एज जो है वो रिड्यूस करके 21 से क्या कर दी गई, 18 कर दी गई। और आपने एक बात और याद रखनी है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। आर्टिकल 324 से लेकर 329, 324 से लेकर 329 तक जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में बताया हुआ है, उसकी पावर्स, उसका टाइम पीरियड, उसके फंक्शंस, एलिजिबिलिटी, सारी चीज़ें उसमें हैं। और ये तीन मेंबर बॉडी है जिसमें एक तो सीईसी होते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, दो जो हैं वो हमारे पास क्या होते हैं और इलेक्शन कमिश्नर। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सबको पता है कौन है, सुशील चंद्रा हैं। और दो इलेक्शन कमिश्नर कौन है, एक तो अनूप चंद्र पांडे हैं और एक जो है वो राजीव कुमार हैं। तो बहुत सी इंफॉर्मेशन जो है वो आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में यहाँ से मिल चुकी है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन सी कंट्री जो है वो वर्ल्ड की लार्जेस्ट एक्सपोर्टर बन गई है कुकुम्बर की और गर्किन्स की। तो आपको पता होना चाहिए कुकुम्बर तो मतलब सबको पता है कि खीरे को कहा जाता है, और गर्किन जो है वो छोटा खीरा होता है जो कि अचार के लिए यूज़ होता है। किसके लिए यूज़ होता है? अचार के लिए जो है वो यूज़ होता है। और इंडिया जो है वो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बन चुका है, क्योंकि रिसेंटली एक डाटा जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री की तरफ से जो है वो दिया गया, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि एक सौ चौदह, one hundred fourteen million dollar का जो है वो इंडिया ने एक्सपोर्ट किया है कुकम्बर और गर्किन्स का, जो कि अप्रैल से लेके अक्टूबर का एक डाटा उन्होंने रिलीज़ किया है 2021 का। तो जिससे ये पता लगा कि इंडिया सबसे ज़्यादा जो है वो खीरे को और जो छोटा खीरा होता है जिसका अचार डाला जाता है उसको भी जो है वो एक्सपोर्ट करता है सबसे ज़्यादा। तो आपको पता होना चाहिए ये अचार डालने वाला खीरा होता है और ये छोटे खीरे से जो है वो बनता है, जो कि आप कह सकते हो विनेगर, सिरके के अंदर डाल के या एस्टिक एसिड के अंदर डाल के जो है वो उसको रखा जाता है ताकि वो ख़राब ना हो। तो याद रखना है ये इंडिया है दोस्तों जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो छोटा खीरा होता है जो अचार के लिए यूज़ किया था उसकी कल्टीवेशन, प्रोसेसिंग या एक्सपोर्ट जो है वो इंडिया में स्टार्ट हुआ था नाइनटीन नाइन्टीज़ के अंडर कर्नाटका में, लेकिन धीरे धीरे करके जो है वो तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी होने लगा और उसका एक्सपोर्ट होने लगा। मतलब आप कह सकते हो कि साउथ इंडिया में जो है वो इसको तैयार किया जाता है।
और इसकी मेन ऑर्गेनाइजेशन है agriculture processed food products export development authority, जिसको अपेडा कहते हैं। वो सारा का सारा इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंटल सपोर्ट जो है वो मार्केट के लिए प्रोवाइड करती है, मतलब इसको वहाँ तक पहुँचाना, डील्स करना अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, अलग अलग कंट्रीज़ के साथ। तो ये ऑर्गेनाइजेशन है अपेडा। इसके बारे में याद रखना है, ये ऑर्गेनाइजेशन 1986 में बनाई गई थी। इसके जो चेयरमैन है वो है एम अंगामुथु, एम अंगामुथु, ये याद रखोगे। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपने याद रखनी है। नेक्स्ट आते हैं, कौन से बैंक ने लेंडिंग कार्ड के साथ जो है वो पार्टनरशिप की है ताकि लोन जो है वो छोटे उद्योगों को दिया जा सके, जो micro small and medium enterprises के उद्योग हैं उनको दिया जा सके। तो लेंडिंग एंड टेक्नोलॉजी जो है वो लेंडिंग कार्ड फाइनेंस का ही एक पार्ट है और इन्होंने टाई अप किया है बैंक ऑफ महाराष्ट्र के साथ कि हम जो है वो दोनों मिलके जो है micro small and medium enterprises को लो रेट पे, मतलब कम इंटरेस्ट रेट पे जो है अफोर्डेबल जो है वो लोन प्रोवाइड कर सकें। तो मेन मकसद यही है कि इकोनॉमिकल क्रेडिट प्रोवाइड कर सके कम इंटरेस्ट पे एमएसएमई बोरोवर्स को, और जीरो टच के थ्रू मतलब डिजिटल लोन इनको मिल सके। लेंडिंग कार्ड का एक प्लेटफॉर्म है जिसको कहते हैं टूगेदर, टूगेदर GTHR। तो टूगेदर प्लेटफॉर्म के थ्रू जो है वो इनको जीरो टच टेक्नोलॉजी के थ्रू जो है वो ये लोन दिया जाएगा। तो आप देख सकते हो बैंक ऑफ महाराष्ट्र और लेंडिंग कार्ड ने ये टाई अप किया है। कितने तक का लोन मिलेगा? तो दोनों मिलके टुगेदर प्लेटफॉर्म के थ्रू 10 लाख रुपए तक का मैक्सिमम टू मैक्सिमम एमएसएमई को क्या प्रोवाइड करेंगे, लोन प्रोवाइड करेंगे। और मेन बैंक ऑफ महाराष्ट्र का काम है कि वो क्रेडिट प्रोवाइड करेगा और लेंडिंग कार्ड अपना प्लेटफॉर्म देगा जिसके थ्रू लोन को जो है वो असेस किया जाएगा। ये होगा एक्सेलरेट, याद रखना है XLR8, इसको कहा गया एक्सेलरेट, ताकि एमएसएमई लोन जो है वो लाइक बिजनेसेस तक पहुंचाया जा सके और उनको आगे बढ़ने में हेल्प की जा सके। और इसको प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के तहत जो है वो उसको दिया जाएगा, जो आरबीआई की गाइडलाइंस हैं प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग से रिलेटेड। लेकिन बैंक ऑफ महाराष्ट्र के बारे में याद रखेंगे, इसकी स्थापना जो है वो 1935 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो पुणे महाराष्ट्र में है। एमडी और सीईओ जो है वो एएस राजीव हैं, एएस राजीव। और इसकी टैगलाइन है एक परिवार, याद रखना है एक परिवार एक बैंक, एक बैंक। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला है हमारे पास, कौन सी कंपनी ने इंडिया का पहला डेबिट कार्ड जो है वो लॉन्च किया है, जो कि साथ में नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड भी रहेगा। मतलब अगर आपने बस में ट्रैवल करना है, ट्रेन में ट्रैवल करना है, मेट्रो में ट्रैवल करना है, तो इस कार्ड के तहत ही आप वो पैसे जो है वो दे सकते हो, या इसके थ्रू ही इसको दिखा के जो है वहीं पे आप टिकट जो है वो ले सकते हो, खास करके किसके लिए, यूथ के लिए। तो इस कंपनी का नाम याद रखना है, मेरे ख्याल से पहली बार आप इस कंपनी का नाम सुन रहे होगे, ये है पेंसिलटन। तो इस कार्ड का नाम जो है वो रखा गया है पेंसिल कार्ड, पेंसिल कार्ड। ये वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे भी मिलेगा आपको, फिजिकल कार्ड भी ये मिल जाएगा आपको। तो आप देख सकते हो पेंसिलटन ने इस डेबिट कार्ड को लॉन्च किया है। ये नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड रहेगा, कहीं पे भी आपने आना जाना इसका यूज़ कर सकते हो। और ये ट्रांसकॉर्प की मदद से जो है वो इसको लॉन्च किया गया है। साथ में ये रुपे डेबिट कार्ड है, इसका मतलब national payment corporation of India से भी सहयोग जो है वो लिया गया है। और ये टीनेजर्स के लिए किया गया है ताकि उनको किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना आ सके। तो ऑल इन वन कार्ड है, इसमें डेबिट कार्ड भी होगा, मेट्रो कार्ड भी होगा और बस कार्ड भी होगा। तो आप इसको ऑनलाइन ऑफलाइन पेमेंट के थ्रू जो है वो यूज़ कर सकते हो। तो एक तरह से जितने भी फीचर जो हैं वो रुपे कार्ड के होते हैं वो सारे मिलेंगे। लाइक आपको आ, उसमें रिवॉर्ड्स मिलेंगे, आपको कैशबैक मिलेगा, आपको लाउंज असेस मिलेगा एयरपोर्ट्स के ऊपर, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो, ऑफलाइन शॉपिंग कर सकते हो, ट्रैवल के लिए यूज़ कर सकते हो, टोल दे सकते हो, पार्किंग फीस दे सकते हो, ये सारी फैसिलिटीज़ जो है वो आप यहाँ पे ले सकते हो और इस कार्ड को पूरा कंट्रोल कर सकते हो आप पेंसिल्टन एप्लीकेशन के थ्रू, जो उनकी एप्लीकेशन है उसके थ्रू इसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो याद रखना है अपने, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे पेंसिल्टन की। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हैदराबाद के अंदर, तेलंगाना में। और इसको स्टार्ट किसने किया था? सीईओ और को फाउंडर जो है वो कौन है? विश्वजीत, विश्वजीत पुरेती। एक बार जस्ट पढ़ लें इसको, क्योंकि आप पहली बार इसका नाम सुन रहे हो तो धीरे धीरे करके आपको याद जरूर हो जाएगा। अगला आते हैं, इंडिया का पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर जो है वो कहाँ पे लॉन्च किया जाएगा या कहाँ पे उसको एस्टैब्लिश किया जाएगा? तो इस प्रोजेक्ट को एस्टैब्लिश किया जा रहा है दोस्तों केरला के अंदर। तो आंसर क्या होगा इसका? बी होगा। तो याद रखना है केरला जो है वो कंट्री का पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर जो है वो वहाँ पे खोला जा रहा है। मतलब ग्राफीन से रिलेटेड जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है वो कहाँ पे होगी? वो होगी यहाँ पे। और ये एग्जैक्ट कहाँ पे खोला जा रहा है? ये खोला जा रहा है थिरुसर में, केरला के अंदर। और इसको डिजिटल यूनिवर्सिटी केरला और साथ में बना रहा है centre for material for electronics technology, दोनों मिलके जो है ये फर्स्ट ग्राविशन ग्राफीन इनोवेशन सेंटर जो है वो बना रहे हैं। और टाटा स्टील लिमिटेड जो है वो इंडस्ट्रियल पार्टनर रहेगा इस पूरे प्रोजेक्ट का। और ग्राफीन मतलब यूज़ किया जाएगा जो कि हम आप कह सकते हो कि स्मार्टफोन्स में ओ एल ई डी प्लेटफॉर्म हम यूज़ करते हैं, स्क्रीन यूज़ करते हैं, उसमें इंडियम यूज़ किया जाता था, लेकिन अब इंडियम की जगह जो है वो कौन सा मटेरियल यूज़ किया जाएगा? ग्राफीन को यूज़ किया जाएगा, जो कि सस्ता भी है उससे और साथ करके स्मार्टफोन के अंदर जो है वो एग्जैक्ट क्वालिटी या उससे भी अच्छी क्वालिटी जो है वो प्रोवाइड करेगा। और ग्राफीन जो है वो एक कार्बन का ही एलोट्रॉप है और साथ में एक सिंगल लेयर ऑफ एटम्स है ये, जिसको जो है वो दो डायमेंशनल में रखा जाता है और आप कह सकते हो कि एक नैनो स्ट्रक्चर जो है वो बनता है। और ग्राफीन जो है वो थिनेस्ट है, थिनेस्ट मटेरियल है और स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल है पूरे वर्ल्ड के अंदर। और आप कह सकते हो इसकी केमिकल स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है और इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जो है वो ज़्यादा है और इसका सरफेस एरिया जो है वो क्या है, ज़्यादा है। तो ये लाइक आप कह सकते हो ट्रांसपेरेंट है, लाइट वेट है, तो इसका यूज जो है वो बहुत ही अच्छे से किया जा सकता है। इवन आप इसको कई जगह पे यूज़ कर सकते हो, आप इसको बायोमेडिकल इंडस्ट्री में यूज़ कर सकते हो, आप इसको डिफेंस में यूज़ कर सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक्स में तो हो ही सकता है, एनर्जी सेक्टर में यूज़ कर सकते हो, सेंसर्स में यूज़ कर सकते हो, तो अलग अलग तरह से आप इसको यूज़ जो है वो कर सकते हो। तो सिंपली क्वेश्चन को याद रखेंगे स्लाइड से कि कहाँ पे इसका जो है वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट या इनोवेशन सेंटर खोला जा रहा है। केरला, अगर एग्जैक्ट जगह पूछ ले तो थ्रिसुर। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, लेकिन केरला के बारे में याद रखें, यहाँ के गवर्नर जो हैं वो हैं आरिफ मोहम्मद खान और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं पिनराई विजयन। और यहाँ पे आपको मिलेगा बहुत ही famous national park, Eravikulam national park मिल जाएगा, यहीं पे आपको साइलेंट वैली नेशनल पार्क मिल जाएगा और यहीं पे आपको मिलेगा पेरियार नेशनल पार्क, बहुत ही फेमस।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सा बैंक और गो क्यू आई आई ने लॉन्च किया है easy pay debit card fitness watch के थ्रू? मतलब फिटनेस वॉच जो है वो आपने बांधनी है, ये फिटनेस वॉच ये प्रोवाइड करेंगे और डेबिट कार्ड के थ्रू, मतलब वो फिटनेस वॉच में आपका एक डेबिट कार्ड होगा, तो जो भी मशीन होगी उसके पास आपने इस अपनी घड़ी को लेके जाना है, फिटनेस वॉच को लेके जाना है, तो आपकी पेमेंट हो जाएगी। कितना आसान कर दिया है। और ये है सिटी यूनियन बैंक जो कि ओल्डेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है पूरे इंडिया का। तो डी जो है वो क्या होगा, इसका आंसर होगा। तो आप देख सकते हैं सिटी यूनियन बैंक ने डेबिट कार्ड जो है वो फिटनेस वॉच के अंदर लॉन्च किया है, किसकी हेल्प से, गो क्यू आई आई की मदद से। तो आप देख सकते हो कस्टमर ने सिंपली क्या करना है, अपनी रिस्ट वॉच को, जो भी आपने घड़ी बांधी हुई है, जो आपकी फिटनेस वॉच है, वो पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस के पास लेके जानी है और उसके पास जो है वो जाके आपने जो है वो पेमेंट कर देनी है और वो कार्ड के ऊपर आप टैप करके भी कर सकते हो। और कस्टमर को पिन एंटर करना पड़ेगा अगर पेमेंट पाँच हज़ार से ऊपर है, और या फिर आप अपनी लिमिट जो है वो खुद सेट कर सकते हो नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग के थ्रू। तो इसमें national payment corporation of India की सहायता से जो है वो इसको किया गया है। तो आप कह सकते हो कोई भी लाइक आपको फिटनेस वॉच डेबिट कार्ड चाहिए तो आप नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग के थ्रू जो है वो इसको ऑर्डर कर सकते हैं। ये आप जो बैंक है हमारा सिटी यूनियन बैंक, उसकी ही मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर जा सकते हो, जो all in one mobile application है उनकी। इवन जब आप पेमेंट करोगे तो आपको एक एसएमएस मतलब शॉर्ट मैसेज सर्विस जो है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे भेजा जाएगा, ताकि आपको पता लग सके कि ट्रांजैक्शन जो है वो हुई है। लेकिन ये सिर्फ ट्रांजैक्शन करने के लिए नहीं, क्योंकि एक फिटनेस वॉच है तो इसमें बाकी चीज़ें वही होंगी, लाइक ऑक्सीजन लेवल चेक कर सकते हो आप, आप बॉडी टेम्परेचर चेक कर सकते हो, हार्ट रेट चेक कर सकते हो, आप ब्लड प्रेशर चेक कर सकते हो, और भी कई तरह की एक्टिविटीज़ जो इसमें होती हैं। तो याद रख सकते हो कि अब आप अपनी वॉच के थ्रू भी जो है वो पेमेंट कर सकते हो। कार्ड जो है बैंक प्रोवाइड करेगा, लेकिन ये वॉच जो है वो जी ओ मतलब गो क्यू आई आई जो है वो प्रोवाइड करेगा। और रिसेंटली सिटी यूनियन बैंक ने जो है वो इसी तरह से एक डेबिट कार्ड जो है वो लॉन्च किया था, जो की चेन के थ्रू भी आप पेमेंट कर सकते थे। तो ये भी एक अनोखा इनिशिएटिव जो है सिटी यूनियन बैंक का ही था। City Union Bank oldest private sector bank है, उन्नीस सौ चार, नाइनटीन हंड्रेड फोर में इसकी स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है, तमिलनाडु के अंदर। और इसकी टैगलाइन है trust and excellence, trust and excellence since 1904, क्योंकि 1904 में इसको बनाया गया था। और इसके एमडी और सीईओ कौन है, वो है एन कमाकोडी, एन कमाकोडी, याद रख सकते हो। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। इंडिया और कौन सी कंट्री ने कमेमोरेटिव लोगो जो है वो लॉन्च किया है, क्योंकि उनके आपस में रिलेशन को 30 साल पूरे हो चुके हैं, ये थर्टीएथ एनिवर्सरी है 2022 में, और ये कंट्री है हमारे पास इसराइल, तो आंसर क्या होगा, सी होगा। तो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेफ्ताली बेनेट, और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी बहुत ही खुश होते हुए, क्योंकि 30 साल जो है वो इसराइल और इंडिया के रिलेशन को पूरे हो चुके हैं। तो इसमें एक लोगो जो है वो रिलीज़ किया गया है, क्योंकि आप कह सकते हो उनतीस जैन 1992 को हमारे रिलेशंस की शुरुआत हुई थी इसराइल के साथ, तो हम इसको अब अलग-अलग तरीके से एक साल पूरा जो है वो इस रिलेशन को मनाएंगे। तो दोनों कंट्रीज़ के बीच में फ्रेंडशिप कह सकते हो, प्यार कह सकते हो, या दोनों कंट्रीज़ के बीच में अलग-अलग तरह की जो पार्टनरशिप है अलग-अलग सेक्टर्स में, वो ये बताती है कि दोनों कंट्रीज़ में रिलेशन जो है वो बहुत ही अच्छे हैं।
और ये लोगो जो आप देख सकते हो इस तरफ लेफ्ट साइड पे, तो ये रिलीज़ किया गया जिसमें इंडिया का अशोक चक्र जो है वो यूज़ किया गया है और इसराइल का अगर आप देखोगे स्टार ऑफ डेविड जो है वो यूज़ किया गया है। ये दोनों के नेशनल फ्लैग में है, तो ये दोनों के नेशनल फ्लैग को रिप्रेजेंट करता है। और 30 लिखा हुआ है, ये बताता है कि 30 साल जो है वो दोनों के रिलेशन को पूरे हुए हैं। तो सिर्फ याद रखना है कि कौन सी कंट्री के साथ ये हुआ है। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। Ministry of electronics and information technology ने एक रोड मैप और विजन तैयार किया है जिसको डॉक्यूमेंट 2.0 का नाम दिया गया है, जिसमें आ, हमने कुछ टारगेट अचीव करना है सस्टेनेबल इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट के लिए। टोटल कितना टारगेट है मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट का इकट्ठा और कौन से ईयर तक इसको अचीव करना है, तो याद रखना है 300 बिलियन डॉलर का टारगेट है, 2026 तक उसको पूरा करना है। तो आंसर क्या होगा, ए होगा। तो आप देख सकते हो 300 बिलियन डॉलर का इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपोर्ट दोनों को मिला के ये टारगेट जो है वो रखा गया है। तो इससे पहले भी इसका फर्स्ट वॉल्यूम रिलीज किया गया था, इंक्रीजिंग इंडिया इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपोर्ट, और ये नवंबर 2021 में ये रिपोर्ट जो है वो तैयार की गई थी। और 2019 में जो है वो एक नेशनल पॉलिसी आई थी दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स से लेके, जिसको कहते हैं नेशनल पॉलिसी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। उसमें टारगेट 400 बिलियन डॉलर का रखा गया था 2026 तक, लेकिन कोविड के कारण जो है वो अब हमने इसको थोड़ा सा कम कर दिया, हमने इसको 300 बिलियन डॉलर कर दिया है। तो India 300 billion dollar electronics production के ऊपर आएगा, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का एक्सपोर्ट बढ़ा के जो है 120 बिलियन डॉलर जो है वो करना है। अभी 15 बिलियन डॉलर है, ये 2026 तक का हमारा टारगेट है। तो 120 के बिना 180 बिलियन डॉलर जो है वो मैन्युफैक्चरिंग का होना चाहिए। अभी मैन्युफैक्चरिंग चल रही है पैंसठ बिलियन डॉलर पे, लेकिन अगले 4-5 साल मतलब 2026 तक हम 180 तक ले आएंगे। तो 180 प्लस 120 जो है वो हमारे पास 300 बिलियन डॉलर का टारगेट 2026 तक कंप्लीट करना है। और इसमें मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग का योगदान बहुत ज़्यादा रहेगा, क्योंकि करंटली हम 30 बिलियन डॉलर की मार्केट है, इसको 100 बिलियन डॉलर तक लेके जाना है 2026 तक। और ये 40% हिस्सा होगा दोस्तों, अगर आप देखोगे 40% हिस्सा जो है वो ऑलमोस्ट ये कवर करेगा इस पूरे टारगेट का, तो बहुत बड़ी बात है। तो ये सारी चीज़ें आपने थोड़ी सी एक बार याद रखनी है जितनी मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे। और union ministry of electronics information technology Ashwini Vaishnaw ji के पास है और उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है, उड़ीसा, वो राज्यसभा के मेंबर हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन, लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हैं ताकि हर नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन है, इंडिया ने कुछ अमाउंट पे किया है यूनाइटेड नेशन का जो रेगुलर बजट असेसमेंट है 2022 का, और टोटल 24 ऐसी मेंबर स्टेट्स हैं जिसके बारे में कहा गया था कि उनकी बजट असेसमेंट्स हैं और ये उन्होंने यूनाइटेड नेशन को देना है, क्योंकि कुछ अमाउंट जो है वो मेंबर कंट्रीज़ को देना पड़ता है यूनाइटेड नेशन को, जो भी यूनाइटेड नेशन काम करता है, खास करके यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। तो उसमें इंडिया ने 29 मिलियन डॉलर, मतलब बी जो है वो इसका आंसर होगा। एग्जैक्ट अमाउंट जो है वो यूनाइटेड नेशन को प्रोवाइड किए, जो भी बजट असेसमेंट उनका बनता है। तो आप देख सकते हो इंडिया ने 29.9 मिलियन डॉलर जो है वो यूनाइटेड नेशन को दिया है और टोटल 24 मेंबर स्टेट्स ने 193 में से अपना पैसा जो है वो पे पूरा का पूरा कर दिया है। और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के लिए इंडिया जो है वो as a non permanent member दो साल के लिए चुना गया है, क्योंकि आपको पता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं, जिसमें पांच परमानेंट मेंबर्स होते हैं और दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं। और नॉन परमानेंट मेंबर का टाइम पीरियड कितना होता है, दो साल का। और इंडिया रिसेंटली जो है 2021 के स्टार्टिंग में, मतलब एक जनवरी को नॉन परमानेंट मेंबर चुना गया है और इकतीस दिसंबर तक जो है वो रहेगा 2022 तक। तो ये याद रखना है, इंडिया नॉन परमानेंट मेंबर का हिस्सा अभी है। और यूनाइटेड नेशन के बारे में याद रखें, इसकी स्थापना ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर 1945 को की गई थी और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क में है। और इसके जो करंटली सेक्रेटरी जनरल हैं वो एंटोनियो गुतर्स हैं। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट कौन है आजकल, वो याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, अब्दुल्ला शाहिद। अब्दुल्ला शाहिद आजकल प्रेसिडेंट है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के। अगला आते हैं क्वेश्चन को पिक्चर से करोगे, सिडनी ओलंपिक्स रिंग्स चैंपियन। तो रिंग्स चैंपियन है, सिडनी ओलंपिक्स में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, 2000 में हुई थी सिडनी ओलंपिक्स, और इनका नाम है सिल्वेस्टर जोलेनी, पास्ट अवे, इनका देहांत हो गया है, कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन के कारण इनका देहांत हो गया। इक्यावन साल के थे ये, कौन सी कंट्री से बिलोंग करते थे, हंगरी से बिलोंग करते थे। और ये ऐसे नहीं कि इन्होंने गोल्ड मेडल ही जीता, इन्होंने सिल्वर मेडल भी जीता था ओलंपिक्स के अंदर 1996 में, जो कि अटलांटा में हुई थी। इन्होंने चार मेडल जो हैं वो जीते हैं, लाइक ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीते हैं चार यूरोपियन जिम्नास्टिक चैंपियनशिप के अंदर। और इसी तरह से इन्होंने एक गोल्ड मेडल, एक silver medal European gymnastic championship के अंदर जीता है। तो बहुत ही फेमस प्लेयर रह चुके हैं हंगरी के। इवन इनको हंगरी का स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिल चुका है दो, दो बार, एक 2000 में, एक 2002 में। तो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, हंगरी से। आ, रिंग चैंपियन रह चुके हैं, गोल्ड मेडल जीता है, सिल्वर मेडल जीता है ओलंपिक्स के अंदर। तो ये याद रखोगे, नाम और कंट्री सबसे इंपॉर्टेंट और गेम सबसे इंपॉर्टेंट। अब आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में, जिसमें पहला पॉइंट हमारे पास क्या है कि आ, रिंग चैंपियन जो है वो सिल्वेस्टर जोलोनी पास्ट हुए, उनका देहांत हो गया, ऑलरेडी कर चुके हैं। इंडिया वर्ल्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है कुकम्बर का और गेरकिन्स का कर चुके हैं। पेंसिल्टन ने एक डेबिट कार्ड लॉन्च किया जो कि नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड भी रहेगा टीन्स के लिए, ऑलरेडी कर चुके हैं। मेटा मतलब फेसबुक जो है वो फास्टेस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंप्यूटर जो है वो बना रहा है, वो भी कर चुके हैं। मनसुख मंडाविया जी ने एक रीवैम्प्ड वेबसाइट लॉन्च की, एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया जिसका नाम है माई सी जी एच एस। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड जो आपके लिए है वो यही है कि माई सी जी एच एस का मतलब क्या है। इसका मतलब है centre government health scheme, centre government health scheme.
तो ये किसका नया वर्जन जो है वो लॉन्च किया गया, जिसमें बहुत से लोगों को एडवांस सर्विसेज मिलेंगी। लाइक आप कह सकते हो 40 लाख लोगों को इसका बेनिफिट जो है वो मिलेगा, चाहे वो रिटायर्ड पर्सोनल है चाहे सर्विस के अंदर है, और वो रियल टाइम इंफॉर्मेशन जो है वो घर पे ही जो है देख सकते हैं इस एप्लीकेशन और वेबसाइट के थ्रू। इसमें उनको फैसिलिटी दी गई है कि वो टेली कंसल्टेशन कर सकते हैं Hindi और इंग्लिश के अंदर, मतलब वो डॉक्टर को दिखा सकते हैं इसी एप्लीकेशन के थ्रू। तो e Sanjeevani tele consultation facility जो वो डायरेक्टली इस एप्लीकेशन या वेबसाइट के थ्रू जो है वो आप चेकआउट कर सकते हो। तो बहुत इंपॉर्टेंट है और सारी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ जो हैं वो एम्प्लॉयज़ को, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को, पेंशनर्स को जो है वो इसी एप्लीकेशन के थ्रू मिल जाएंगी। नेक्स्ट, नेशनल टूरिज्म डे जो है वो 2022 का 25 जनवरी को मनाया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है, खास तौर से याद रखना आपने। इस दिन की शुरुआत जो है वो टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए जो है वो की गई थी, ताकि नेचर को प्रोटेक्ट भी किया जा सके, साथ में सस्टेनेबल टूरिज्म के ऊपर फोकस किया जा सके, ओवरऑल इकोनॉमी को हम क्या कर सकें, डेवलप कर सकें। और 2022 का आप थीम देख सकते हो, rural and community centric tourism, मतलब सारे लोगों को साथ में लेके चलने वाला टूरिज्म जो है वो हमने प्रमोट करना है। और साथ में इस साल आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो इसलिए जो है वो इसको बहुत ही ज़ोरदार से सेलिब्रेट जो है वो किया गया। और यूनियन मिनिस्टर हमारे कौन हैं मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के, वो हैं जी किशन रेड्डी, और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है, सिकंदराबाद, तेलंगाना के अंदर। तो ये सारी चीज़ें याद रखनी है। इसी के साथ आते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे। 25 जनवरी 2022 का क्वेश्चन क्या था, बहुत ही सिंपल था कि बीएफएस को कब बनाया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बीएफएस को कब बनाया गया। हमने कल एक क्वेश्चन कवर किया था कि बीएफएस का मतलब क्या है, बोर्ड फॉर फाइनेंशियल सुपरविजन। तो दोस्तों इसकी शुरुआत जो है वो नवंबर 1994 में की गई थी। मैंने कल भी बताया था कि इसका मेन मकसद था कि मनी मार्केट को कंट्रोल करना है, और ये एक ऑटोनमस ऑटोनमस बॉडी है जो कि आरबीआई के अंडर आती है। तो इसके अंदर जो है वो एक क्वेश्चन और है जो कि क्वेश्चन ऑफ द डे के अंदर फिर से कवर कर रहे हैं कि जो मेंबर होते हैं बीएफएस बोर्ड के, उसके चेयर कौन करता है, तो उसका चेयरमैन कौन होता है, तो आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। मैंने परसों की वीडियो में बताया हुआ है कि चेयरमैन कौन होता है, वाइस चेयरमैन कौन होता है, तो उसको एक बार रिकॉल कर लें। आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मैं आपके आंसर का वेट करूंगा। कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है, लेकिन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें और बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिल सके। ये AffairsCloud का प्रॉमिस है कि आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेंगे। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, लेकिन लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लोगे, हमेशा खुश रहोगे स्माइली की तरह, और इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहेंगे। Thank you guys, take care and bye bye.